हलो उच्छों, तो यह हमारी एविंजर्श रीस्टी अगली प्रॉलम है, यह सवाल आईटी एड्वास में आचुका है, बहुत ही बच्छा सवाल है, तो कि इसमें बहुत सारे चैप्टर से कॉंसेट यूज ओर है, ठीक है, करेंट का कॉंसेट यूज हो रहा है, कैपेसितन स अच्छे तरीके से सीख जाई है कि एक infinite line charge है जिसकी charge density केतनी है चालग दिंश्टी लेंडा है लाइस अंग एक्सेस ओप अलिक्तिकली कंड़क्तिंग इंफानाइट सिलेंडिकल अफरी इसार एक इनफानाइट सिलेंडिकल चैल है उसके एक्सेस पे इन्फानाइट नाइन चार्ज चार्ज अश्टी लंड़ा है ठीक अब क्या बूला के ताइम टी बराबर जीरो पे मधिर क्या है इसके अंदर क्या किया है एक मैट्रियल भर दिया गया है इसकी कितनी कू heter के बराबर है और इसकी पालेट्तीवीटि ऑचे बराबर है इसके अंदर किसी भी point पे current density का magnitude ठीक, time के साथ में कैसे vary कर रहा होगा, तो इन चार graph में से हमें most suitable graph बताना है कौन सा होगा, ठीक? हाँ, तो इस सवाल को कैसे करेंगे, बिसकली ये सवाल एक तरीके से एक ऐसा डालेक्ट्रिक भरा गया है, जिस डालेक्ट्रिक की कुछ conduction भी है, तो एक leakage current उसके अंदर flow होना स्टार्ट हो जाएगे, ठीक? उस leakage current, time के साथ में किसी point पे कितनी होगी, उसका variation कितना होगा, ये पूशे जा रहा है, ठीक? अब इस सवाल कैसे किया जाएगे, basically मुझे किसी भी point पे current density का बताना है function, ठीक? time के साथ में कैसा होगा, अब current density के हमें कितने formula मालू है, current density आती कहाँ पे है, current density के दो formula है, एक तो j बराबर n e v d है, ठीक? लेकिन वो यहाँ पे कहीं use नहीं होने वाला है, तो किटर फिलास्टिक कोई बात नहीं हो रहे है, दूसरा formula j का ये वाला भी है, रो बराबर e by j भी होता है, किसी भी point पे electric field upon current density क्या होती हो, resistivity होती है, and thus, j बराबर कितना आजाएगा? e by rho या sigma into e, जहाँ sigma उसकी electrical conductivity होगी, जो कि दे रखी सवाल पे, ठीक? तो current density है, किसी भी point पे आखने मिलेगी कैसे? अगर उस point पे हम electric field निकाल लाएगा, अब किसी भी point पे electric field कैसे मिलेगी? ये सवाल है, electric field कैसे मिलेगी? दोई तरीके electric field निकाल लाएगा, एक gauss law है, एक coulomb's law है, यहाँ पे gauss law साथ साथ दिखारा है लग जाएगा, क्योंकि symmetrical case है नहीं, तो अगर हम gauss law लागाने के क्या करें? अगर हम एक ऐसा gaussian surface बनाएं, जो उस point से पास कर रहा हूँ, cylindrical, जहाँ पे electric field चाहिए, उसकी नंबाई माल लेते हैं, L है, उसका radius R है, इस gaussian surface के लिए, जब हम gauss law लगाएंगे, तो इसमें electrified कैसे होगी? किसी भी point पे से readily output होगी? इस gaussian surface के लिए, जब हम gauss law लगाएंगे, तो क्या लिखेंगे हम लोगो? हम लोगो लिखेंगे, e dot da का integral, बराबर q by epsilon, बोलो? नहीं, यह नहीं लिखेंगे, क्यों? क्योंकि जब dielectric में लिखेंगे, हम लोग gauss law, तो हमें क्या करना पड़ता है? हमें उसकी dielectric constant के से भी multiply करना पड़ता है, अगर हम यहाँ पे free charge दे रहे हों, उस लिखेंगे कितना होगा? ठीक? जहां क्यों इस cylinder के अंदर का charge है? है ना? अब dielectric constant कितना होता है? dielectric constant होता है, epsilon upon epsilon not, e dot da का integral, पूरे-पूरे close surface पे बराबर q by epsilon हो जाएगा, epsilon not हो जाएगा, यह cancel हो जाएगा, epsilon not, ठीक? and thus, हमारे पास क्या जाएगा? symmetrical case है, electric field यह से readily बाहर जा रही है, cylindrically symmetrical electric field है, तो क्या हो जाएगा? e dot da का integral कितना जाएगा? e into, इसका surface area 2 pi rl, यह standard result है, है ना? cylindrical case में, e dot da का integral कितना होगा? e into, उस cylindrical area 2 pi rl, बराबर q upon epsilon हो जाएगा, ठीक? and thus, इस से हमें किसी भी point पर electric field मिल जाएगा, उस electric field को हम लोग यहाँ use करेंगे, j बराबर sigma, कितनी electric field है? यह epsilon not ही होगा, epsilon होगा, q upon 2 pi rl, epsilon, ठीक? दस, किसी भी point की current density, बराबर, किसके होगी proportional? उस point के अंदर कितना charge है, उसके दारेख़ी proportional होगी? अब charge क्या कर रहा है? लीक कर रहा है, ठीक? तो charge अगर लीक कर रहा होगा, तो current density भी क्या हो रही होगी? कम हो रही होगी? है ना, time के साथ में? अगर इसके अंदर charge बाहर जा रहा होगा, तो q कम हो रहा होगा, तो j भी कम हो रहा होगा? हमें वो विरेशन मताना कैसे हो, क्या किया जाए? इसी एक्वेशन को differentiate कर दिया जाए, क्यों? तोकि हमें मालूम है, क्योंकि इस surface से जाने वाला charge, इस surface पर अगर charge क्यू है, इस surface के अंदर ना, तो q का derivative ही surface से flow होने वाली current भी होगी, नहीं, इस q का derivative ही surface से flow होने वाली current भी होगी, तो तुम क्या करें, इसी equation को एक बार time के respect में differentiate कर दे, तो क्या मिल जाएगा, dj by dt बराबर sigma by epsilon, epsilon not नहीं, epsilon होगा, medium का, 1 upon 2 pi rl, ठीक, into dq by dt आ जाएगा, what is dq by dt, current, simple भी बारते लेकिना, क्योंकि q कम हो रहा है time के साथ में, तो i की value, i की value dq by dt नहीं, minus dq by dt के बराबर होगी, ठीक, तो dq by dt कितना होगा, minus i आ जाएगा, यह function कितना आ जाएगा, sigma epsilon, minus of i आ जाएगा, upon 2 pi rl, ठीक, है न, अब मुझे बताएगे, dj by dt बराबर sigma by epsilon, उस medium की permittivity upon i upon 2 pi rl, और i जो current इस cylinder से के area से जा रही है, upon 2 pi rl क्या होगा, जही तो होगा, क्या बन जाएगा function, dj by dt बराबर, minus sigma by epsilon into j, यह हो जाएगा, j का differential equation time की respect में, इसको solve करेंगे क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा, क्या, j as a function of time, कैसे solve किया जाएगा, यह standard equation है, बहुत बार आचिक पी पहले, dj by j, variable separation से बराबर, minus sigma by epsilon, dt यहाँ ले गए, तो variable हमने किया, separate, दोलो side में कर दिया, integral, ठीक, क्या आजाएगा, ln, starting में अगर, j not हो, बाद में, j हो गया हो, ln, j by j not, बराबर, minus sigma by epsilon, t का जाएगा, इसे कर दे, exponent form में, तो क्या मिल जाएगा हमें, final जो हमें function मिलेगा, वो j, बराबर, j not, e की power minus, sigma by epsilon, t मिलेगा, यह जे time के साथ में, exponentially कम होता जाएगा, ठीक, यह कौन सा function है, exponential decay का function है, जैसे nuclear, यह, radioactive decay में होता है, exponential decay का function है, इन में से कौन सा graph, exponential decay का है, यह वाला graph है, यही इसका answer है, second वाला, exponential decay का, फाइनली क्या होगा, बहुत समय के बाद, current density 0 भी जाएगा, सारा charge भारा जाएगा, ठीक, शर्या, तो कि देखें, कितना बढ़िया सवाल है, एक सवाल में, कितने multiple concepts, fundamental level पे advance में पूछेगे हैं, ठीक है, अगर आपके concept clear नहीं है, ठीक है, तो आप ऐसे सवाल को बिल्कुल भी कभी भी approach नहीं कर पाऊगी, क्योंकि वहाँ पे आपको सारी चीजों को दिमांग में रखते हुए, basics से, तो कहते हैं, fundamentals को check करने वाली बाद, तो यहाँ पे आपके proper तरीके से fundamentals चक किये रहें, ठीक है फिर, आप लोग मिलते रहेंगे अगले एवेंजे सरीस में, बाई बाई